हाँ भाई, आज की क्लास में स्वागत है आप सभी का, ऑनलाइन और ऑफलाइन जो स्टूडेंट सुन रहे हैं, देख रहे हैं क्लास को। कल अपन इस पे पढ़ रहे थे ना, ये सही है? हाँ, समझ में मैं, मैं समझा नहीं क्या बोल रहे हो। हाँ हाँ हाँ, वो ले लेना ना। हाँ भाई सुनिए, करें शुरू। चलो देखो, हम अपनी जो पिछली क्लास में मित्रों क्या बात कर रहे थे पिछली क्लास में, पिछली क्लास में हम बीकानेर पढ़ रहे थे, बीकानेर कंप्लीट हो चुका है। हमने बीकानेर के जो महत्वपूर्ण राजा हैं, बार बार पढ़ने हैं, जो रिवीजन करने हैं, उनको हमने देख लिया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं आमेर के कछवाहा वंश की। इधर ध्यान दीजिए, आमेर के कछवाहा वंश की बात करेंगे। देखो भाई, आमेर का कछवाहा वंश हम पढ़ेंगे अब, आमेर रियासत। और मित्रों आमेर रियासत पर कछवाहा वंश ने राज किया। किस वंश ने? कछवाहा वंश ने। अब कुछ शुरुआती जो चीजें हैं उनको आप ध्यान से सुनिएगा कछवाहों के बारे में। कछवाहा राजस्थान के मूल निवासी नहीं माने जाते हैं। कछवाहों का जो उद्गम है, जो आना है, वो एमपी से माना जाता है। अलग-अलग विद्वानों का इनके बारे में अलग-अलग स्टेटमेंट हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कुछ हम बात करें यहाँ, देखिए ये जो कछवाहा शासक हैं मित्रों, ये स्वयं को, स्वयं को भगवान राम के पुत्र, राम के पुत्र कुश की संतान मानते हैं। भगवान राम के पुत्र कुश की संतान मानते हैं कछवाहा स्वयं।
सुनिए, कछवाहा राजा अगर इनसे पूछा जाए कि भाई आप कौन हो, किसके वंशज हो, तो ये कह रहे हैं कि हम भगवान राम के बड़े पुत्र किसकी संतान है, कुश की संतान है। मित्रों, कछवाहा राजा स्वयं को लेखों में भी कुर्मवंशी लिखा जाता है। इनको कौन से वंशी लिखते हैं इनको लेखों में? कुर्मवंशी। कैसे कुर्मवंशी कैसे? ये माना जाता है कि सबसे पहले भगवान राम आए, राम के बाद कुश आया, कुश के बाद कोई व्यक्ति है कुर्म, और कुर्म से एक कत्सवाद बना, और यहां से निकले क्या? कछवाहा। जबकि डॉक्टर ओझा जी मूल पुरुष मान रहे हैं। डॉक्टर ओझा कहते हैं कि नहीं भाई, इनका जो मूल पुरुष है ना वो कोई कछवाहा नामक व्यक्ति है। इनका मूल पुरुष मानते हैं किसको? कछवाहा नामक कोई व्यक्ति को। सूर्यमल मिश्रण भी ये कहते हैं, सूर्यमल जो मिश्रण है वो ये कह रहे हैं कि हाँ भाई ये कोई कत्सवाद से निकले हैं, इस प्रकार से ये आगे बढ़े हैं, और इनका जो एक तरह से माना जाता है संबंध वो कुश से माना गया है। क्लियर साथियों? कछवाहा राजाओं का अगर हम आगमन देखें तो ये राजा एमपी से आए हैं, आज वर्तमान एमपी, और एमपी में एक स्थान पड़ता है ग्वालियर। कौन सा स्थान पड़ता है मित्रों? ग्वालियर। ग्वालियर में भी एक गढ़ बन रहा था, नरवरगढ़। कौन सा गढ़? नरवरगढ़। यहां से आते हैं तेजकरण, एक कछवाहा राजा है तेजकरण। यहां से मित्रों ये तेजकरण आता है दौसा। कहां आता है तेजकरण? दौसा। दौसा को लेकर विवाद चल रहा है बडगुजरों में और चौहानों में, चौहानों में और बडगुजरों में। ये चौ ये लेकर लड़ रहे हैं दौसा की जमीन को कि आधा तुम्हारा आधा हमारा। ये तेजकरण आता है और इनको पराजित करता है। किसको पराजित करता है? बड़गुजरों को। और यहां पर मित्रों ग्यारह सौ सैंतीस में किस वंश की नींव डाल देता है? कछवाहा वंश की नींव।
कछवाहा वंश की नींव डाल दी। प्रथम राजधानी भी ये बनाता है अपनी प्रथम राजधानी दौसा को। पहली राजधानी भी ये मित्रों किसको बनाता है? दौसा को बनाता है। दौसा के बाद तेजकरण आगे बढ़ता है माची की ओर। कहां की ओर? माची। माची पर राज कर रहे थे मित्रों मीणा। ये मीणाओं को पराजित करके माची को जीत लेता है और माची का नाम कर देता है किसका गढ़? रामगढ़। और यहां पर एक देवी का मंदिर बनवाता है, देवी का मंदिर बनेगा, वो है जमवाय माता। ये कछवाहा वंश की मित्रों कुल देवी मानी जाती है। कौन सी देवी मानी जाती है? इस माता के नाम से ही ये स्थान जमवा रामगढ़ के नाम से जाना जाएगा। क्लियर साथियों? ये रामगढ़ से तेजकरण, देखो तेजकरण भाई, तेजकरण है इस स्थान पर। तेजकरण इस आसपास के मीणा क्षेत्रों पर अधिकार करेगा। इसने आसपास के मीणा क्षेत्रों पर अधिकार किया मित्रों। जैसे इसने इसने मित्रों झोटा मीणा को पराजित किया, झोटवाड़ा को जीत लिया। क्लियर? इसने खोके मीणाओं को पराजित किया और खो को मिला लिया। इसने गैटौर के गैटा मीणा को पराजित किया और गैटौर, ये गैटौर जगतपुरा वाला इलाका, ये इस स्थान को अपने साम्राज्य में मिला लिया। पहली राजधानी ये है, पहली राजधानी ये है और दूसरी राजधानी इसकी ये बनेगी रामगढ़। आसपास के मीणा क्षेत्र इसने जीते। साथियों एक चौहान राजा बताया जाता है मोरागढ़ का, रालपसी। कोई चौहान राजा है रालपसी। ये रालपसी अपनी बेटी सुजान कंवर की शादी करेगा भाई। सुजान कंवर का ब्याह करेगा किससे? सुजान कंवर। सुजान कंवर का विवाह होगा मित्रों इस तेजकरण से। और तेजकरण से विवाह हो गया, तेजकरण को दूल्हा बना दिया किसने? चौहान राजा रालपसी ने। इस कारण इसका दूसरा नाम हमें प्रसिद्ध नाम दूल्हे राय भी मिलता है। क्या नाम मिलता है हमें इसका? दूल्हे राय के नाम से भी हम मित्रों इसको जानते हैं। आई बात समझ में? सुनिए अब आगे क्या होता है। अब यहां मृत्यु हो जाएगी किसकी? तेजकरण की। तेजकरण के बाद एक राजा आएगा कौकिल देव। कौन सा देव? ये कौकिल देव क्या करेगा मित्रों? आमेर पर अटैक करेगा। आमेर पर राज कर रहा है एक भुट्टो मीणा।
कौन राज कर रहा है? भुट्टो, भुट्टा नहीं, भुट्टो मीणा। इस भुट्टो मीणा को हरा देगा कौन? और ये बात है 1207 की, और इसको अपनी तीसरी क्या बना देगा? राजधानी। और चौथी बनेगी Jaipur. चार राजधानियां रही हैं इनकी। इनकी शुरुआत मानी जाती है मित्रों कहां से? दौसा से। ये आप भूलना नहीं है बिल्कुल कि ये शुरू हुए कहां से? दौसा से शुरू हुए। दौसा के बाद ये बढ़ते हैं कहां की ओर? माची की ओर। और माची पर हराते हैं किसको? मीणाओं को। और माची का नाम क्या कर देते हैं? रामगढ़। और यहाँ अपनी कुल देवी कौन सी माता? जमवाय माता के मंदिर का क्या करवाते हैं? निर्माण। और इसको ये अपनी कौन सी राजधानी बनाएगा? और आसपास के मीणा क्षेत्रों पर भी क्या करेगा? अधिकार करेगा। एक चौहान राजा होता है, मोरागढ़ पड़ता है करौली और दौसा के बीच में था वो। उस मोरागढ़ का राजा है रालपसी। रालपसी की बेटी कौन है? सुजान कंवर। और इसका दूल्हा बना देगा, इसका ब्याह कर देगा किससे? तेजकरण से। तेजकरण का दूसरा नाम है दूल्हे राय। तेजकरण की मृत्यु हो जाएगी, फिर राजा बनेगा कौन? कोकिल देव। कब जीतेगा? किसको जीतेगा? किसको हराएगा? और आमेर को अपनी क्या बना देगा? तीसरी राजधानी बना देगा। अब ये रियासत जानी जाएगी आमेर के नाम से। मित्रों आमेर वाला जो ये इलाका है ना, ये ढूंढान कहलाता था। क्या कहलाता था? ऐसा कहा जाता है कि प्राचीन समय में कोई ढूंढ नदी यहां से बहा करती थी। कौन सी नदी? ढूंढ नदी। आज देखने के लिए भी नहीं है, ढूंढे ढूंढे तो भी नहीं मिलेगी। वो नदी थी कौन सी? ढूंढ नदी। उस नदी के आसपास के क्षेत्र को जहां वो प्रवाहित होती होती थी, उस क्षेत्र को कहा गया ढूंढान। और ढूंढान का जो रियासत बनी है वो कौन सी बनी है? आमेर। जैसे जोधपुर, जोधपुर के आसपास का इलाका कहलाता था मारवाड़, लेकिन रियासत कौन सी थी? जोधपुर, आया ना, उसको मारवाड़ रियासत के नाम से भी जानते थे। लेकिन ये वाली जो रियासत है ये आमेर है, और इसके आसपास का क्षेत्र क्या है? ढूंढान। क्या है? ढूंढान। इनकी कुलदेवी जमवाय माता है। कौन सी माता? और इनके कुल देवता गोविंद देव जी हैं, जो बाद में मंदिर बनेगा। क्लियर? और इनकी आराध्य देवी या इष्ट देवी है शिला माता। कौन सी माता? शिला माता या शिला देवी, जो मानसिंह के द्वारा मंदिर का निर्माण करवाया जाएगा आमेर के जलेब चौक में। आ गई बात समझ में? एक बार वापस चलना, एक बार वापस सुनना, शुरुआती परिचय है ये, ठीक है। हम बात कर रहे हैं किस वंश की?
अच्छा, कछवाहों ने कहां राज किया? मेनली आमेर पर राज किया। अब हम देखेंगे कछवाहा राजाओं से पूछा भाई आप कौन हो, तो उन्होंने कहा भैया हम राम के वंशज, जो पुत्र हुआ है कुश, उसकी क्या है, हम संतान हैं। साथियों इन्हें कुर्मवंशी भी माना जाता है या लिखा जाता है। अच्छा, कुर्मवंशी क्यों लिखते हैं? पहले हुए कौन? राम, उसके बाद कौन? कुश, उसके बाद कौन, और उसके बाद कोई कौन है? कच्छवाद। क्लियर? कच्छवाद से ये ऐसे कहते हैं, यही शब्द बिगड़ कर बना क्या? कछवाहा। सा-, साथियों ओझा जी कहते हैं नहीं भाई, इनका तो मूल पुरुष ही कौन है? कोई कोई कछवा नामक व्यक्ति था और उसी के नाम से क्या कहलाए? कछवाहा। जबकि इनसे पूछते हैं भाई आप लोग कहां से आए? एमपी से। एमपी में कौन सा स्थान? ग्वालियर। ग्वालियर में एक गढ़ बन रहा है, कौन सा? नरवरगढ़ से आया कौन? इसके पिता का नाम सोडदेव बताया जाता है। ये कहते हैं कि उस पिता की मृत्यु हो जाती है ग्रह कलेशों में, तो इसकी माता इसको लेके आती है। दो मत मिलते हैं, लेकिन वो माता वाली कहानी तो स्टोरी है और पेपर में एक ही चीज नहीं आती, स्टोरी। स्टोरी थोड़ी आएगी पेपर में, पेपर में ही आएगा कौन आया था? तेजकरण। आया कहां पर? आमेर नहीं, ये तो आमेर पहुंचा ही नहीं था, आमेर तो कोकिलदेव पहुंचेगा। ये आया दौसा, इसने हराया किसको? ये भी पूछ लिया जाता है, चौहानों को हराया बड़गुजरों को? बड़गुजरों को हराया। बड़गुजर और चौहानों में विवाद चल रहा है किसको लेकर? इसने हराया किसको? और यहां पर कब मित्रों, कौन से वंश की नींव? आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा, राजस्थान में कछवाओं की नींव सबसे पहले कहां डाली गई? दौसा। कहां? दौसा। दौसा के बाद ये मित्रों बढ़ेगा कहां की ओर? माची। माची पर कौन राज कर रहे हैं? मीणाओं को क्या करेगा? पराजित करेगा। और माची का नाम बदल देगा क्या? पहली राजधानी क्या, दूसरी राजधानी, और अपनी कुल देवी कौन सी माता? और तेजकरण यहां रहते हुए आसपास के मीणा क्षेत्रों पर क्या करेगा? चौहान राजा कौन? रालपसी। कौन? लापसी नहीं सुना आपने? लापसी, लापसी सुना है क्या? अब देखो जो चाउमीन वाले स्टूडेंट हैं, चाउमीन वाले शहरी बाबू हैं, वो तो नहीं जानते होंगे लापसी को, लेकिन गांव वाले तो समझ गए, है ना? आगे बात समझ में? हाँ ठीक है। ये सुजान कंवर, सुजान कंवर का हमें दूसरा नाम मारूनी भी मिलता है, लेकिन ये सुजान कंवर है। सुजान कंवर का ब्याह कर दिया, दूल्हा बना दिया किसको? इसका दूसरा नाम दूल्हे राय है। फिर ये बन ठन के घूमता आराम से, फेयर हैंडसम हाथ में रखता और जब दिल करता तभी लगा देता, है ना। लोग कहते यार ये तो बड़ा बन ठन के घूमता है, दूल्हा बना घूम रहा है दूल्हा।
सुनिए, तेजकरण, तेजकरण मित्रों मर जाता है, उसके बाद कौन आया? कोकिल देव ने कब किसको जीता, किसको हराया, और आमेर को कौन सी तीसरी क्या बना दिया? राजधानी बना दिया। अब खोल दूं मैं सिम सिम को, चलो देखो, हम बात कर रहे थे किसकी? कछवाओं की। देखो कौन सी नदी है मित्रों, देखो ढूंढ नदी बहती थी, इस कारण आमेर के आसपास के क्षेत्र को ढूंढान। अच्छा, कछवा राजा स्वयं को किसका भैया, किसका वंशज मानते हैं? अच्छा, प्राचीन लेखों में देखो, ऐसे ही समझाया अपन ने, प्राचीन लेखों में इनको क्या लिखा गया है? अच्छा देखो भैया, पहले कौन हुए? राम, उसके बाद, उसके बाद उनका पुत्र कौन? कच्छवाद, इसके वंशज कौन कहलाए? कछवा। साथियों, एक पृथ्वीराज रासो पुस्तक है, उसमें एक कुरुमवंशी शासक पंजन देव का नाम लिखा हुआ है। अब साथियों सूर्यमल मीसण भी ये कहते हैं कि नहीं भाई, ये तो कुरुम की ही संतान है, जबकि डॉक्टर ओझा कह रहे हैं नहीं नहीं, इनका जो मूल पुरुष है ना वही कौन था? कछवाहा। अच्छा, कछवाहों का राजस्थान में आगमन, आगमन कहां से माना जाता है? ग्वालियर एमपी से माना जाता है। कछवाहा शासकों को निम्न नामों से जाना जाता है, सूर्यवंशी, रघुवंशी और रघुवंश तिलक। ये हम मेवाड़ पढ़ रहे थे जब भी हमने बात की। स्पेशल उपाधि है कौन सी? रघुवंश तिलक। जैसे आम, जैसे मेवाड़ के राजाओं की है हिंदुआ सूरज, ऐसे इनकी कौन सी है? रघुवंश तिलक। ठीक है, उनको भी कहते हैं मेवाड़ वालों को भी सूर्यवंशी, भाई वो राम के वंशज है, इनको भी कहते हैं सूर्यवंशी, रघुवंशी इनको भी कहते हैं, उनको भी कहते हैं। स्पेशल उनको कहते हैं हिंदुआ सूरज, और इनको कहा जाता है स्पेशली क्या? रघुवंश तिलक। उसके बाद हम चलेंगे आगे। देखो इनके जो आमेर रियासत का मित्रों जो झंडा है ना, उसमें लिख रहा है यतो धर्मस्ततो जय, जहां धर्म है वहां जीत है, जय जय। नहीं है बात समझ में? अच्छा, कुल देवता कौन है? गोविंद देव जी। कुल देवी कौन है? इष्ट आराध्य देवी कौन है? देखो ये आ गया दूल्हा, तेजकरण दूल्हे राय। अच्छा, पिताजी कौन है? भैया, भैया किसको हराया रे इसने? बड़ गुजरों को हराया और दौसा पे क्या कर लिया? और दौसा में बोलो ग्यारह सौ सैंतीस में किस वंश की नींव डाली? कछवा वंश की। प्रथम राजधानी बताओ, दौसा है पहली राजधानी। फिर मित्रों मोरागढ़ करौली, करौली में नहीं है वैसे क्षेत्र है, करौली और दौसा के बीच में आज भी है मोरागढ़। वहां चौहान राजा राज करता था। कौन? अरे लापसी नहीं है, रालपसी। रालपसी ने अपनी बेटी कौन? सुजान कंवर का ब्याह कर दिया किससे? और देखो आधा दौसा जो विवाद वाला था ना, जो वो लड़ रहा था बड़गुजरों से, वो वाला दे दिया। बोले ले बेटी तू ले जाए झगड़े की जमीन को, क्योंकि पता चल गया था चौहानों को कि ये लड़का मारेगा बहुत भयंकर, क्योंकि बड़े गुजरों छीन लिया उनका। वैसे भी जाता, वो सोचना ऐसा ना हो ये मेंटल आदमी है, कहीं मोरागढ़ पे चढ़ाई कर दे और अपना घर ही चला जाए, तो इससे बढ़िया बैंड बाजा बारात लाओ, डीजे बीजे बुक करो और बेटी ब्याह कर ले। ठीक है जी, ब्याह हो गया। अब देखो क्या होगा, तेजकरण द्वारा माची, माची के किसको पराजित करके माची का नाम, और यहां अपनी कौन सी देवी, कुल देवी जम्बाई माता के मंदिर का निर्माण करवा दिया तेजकरण अपने साम्राज्य का। साथियों दूसरी राजधानी किसको बनाएगा? जम्बा रामगढ़। अब ये आसपास के क्षेत्रों को जीतेगा। देखो आलम मीणा को हरा के क्या जीता, और भैया गेटा मीणा को हरा के क्या जीता? गेटौर जीता। और झोटवाड़ा जीता किसको हरा के? देखो मीणाओं के नाम कितने खतरनाक हैं, झोटा, गेटा, भुट्टा। अरे अभी भुट्टू नहीं आएगा क्या अभी? हाँ आएगा ना। इनको हराया और इसने अपने साम्राज्य में मिला लिया। प्रॉपर जो निवासी माने जाते हैं, मीणा माने जाते हैं, यहां राज कर रहे थे मीणा छोटे छोटे कबीलों में, ग्रुप नहीं था, यूनिटी नहीं थी। इसने धीरे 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 करके सबको हराया। नहीं ये बात समझ में? जब झोटा मीणा झोटवाड़ा का पिट रहा था ना, तो आसपास के मजे ले रहे थे, अरे बोल अपना नंबर नहीं आया अभी, हम तक आने के लिए तो बहुत बड़ा कलेजा चाहिए। फिर इसका नंबर आ गया आलम, बोल बेटा अब तेरा नंबर है। जब इसको ठोक रहा था तो इसको भी किसी ने नहीं बचाया। और वहां तो जो भुट्टो राज कर रहा है, भुट्टो ने तो कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया। अरे बोल ये तो छोटे मोटे हैं, ये गेटौर वेटौर जगतपुरा वगतपुरा वाले हैं, अपन तक आने के लिए तो बहुत बड़ा कलेजा चाहिए। अब नेक्स्ट स्टेप कौन है? कौन उत्तराधिकारी है किसका? अरे कब भैया? अरे कौन सी शाखा और कौन सा राजा? हरा के आमिर पर क्या कर लिया? और यहां एक अंबिकेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण करवाया। साथियों ऐसा कहते हैं कि इन्हीं कछवाओं के वंश में एक राजा हुआ कौन? नरू। उसके शाखा क्या कहलाए? उसके आने वाले पीढ़ियां क्या कहलाई? नरू का। और एक हुआ शेखा, उसके क्या कहलाए? शेखावत कहलाए। ठीक है जी। कछवाहा राजा एक राजदेव होगा, उसने कदमी महलों का निर्माण करवाया मित्रों। कब? इन्हीं महलों में राज्याभिषेक होता है किसका? कछवाओं का। कछवाहा राजा सबसे पहले चौहानों के सामंत थे और उसके बाद याद आता है कि राणा सांगा? राणा सांगा याद आता है क्या? हाँ, ये उसके बाद किसके सामंत रहे हैं? गुहिलों के सामंत रहे हैं। गुहिल पहले सामंत थे किसके? प्रतिहारों के। चौहान भी प्रतिहारों के सामंत थे। पहला प्रथम चौहान स्वतंत्र राजा हम पढ़ेंगे, गुवक प्रथम पढ़ेंगे उसको आगे। तो सबसे पहले जो पावर में थे ना वो प्रतिहार थे। प्रतिहार जब क्षीण हुए तो चौहान आए पावर में। चौहान जब गए तो फिर आए कौन? गुहिल। अब ऐसा मत करना गुहिल गए, गुहिल तो नहीं गए, गुहिल जब गए तो फिर दिल्ली पावर में आ गई। फिर ये सब सामंत और ओलिए किसके? अरे अधीनता स्वीकार कर ली, आया ना, ठीक है। अब सुनो, अब इसके बाद क्या होगा, यहां तक की जो स्टोरी है वो अपन ने समझ ली थी पहले ही, समझ ली थी ना। अब सुनो भाई, सुनिएगा। अब एक बार सिम सिम को बंद कर देते हैं वापस, और पहले एक राजा को समझते हैं, बहुत सारे चीजें आएंगी उसमें, और फिर उसको खोलेंगे। देखो आमेर रियासत, अच्छे से समझना भाई। आमेर पर अब राज करेगा पृथ्वीराज कछवाहा। बताओ कौन राज करेगा? मित्रों बीकानेर पर एक राजा था लूणकरण। लूणकरण की एक बेटी है बालाबाई। ये वो बाला नहीं है, वो शैतान का साला बाला, ये बालाबाई है। बालाबाई का ब्याह हुआ किससे? पृथ्वीराज कछवाहा से। ठीक है जी, थोड़ा देखो इसको, अब ये क्या क्या करेगा देखना एक बार। मैंने कौन बताया? बीकानेर। अरे कौन बताया? बीकानेर। बीकानेर के राजा कौन? लूणकरण। वो लूणकरण जिसको किसका कर्ण कहते हैं? कलयुग का कर्ण कहते हैं, हाँ या ना? लूणकरण की बेटी है कौन? बाला। कौन? बाला। बाला बाई। बाला बाई का ब्याह करवा दो किससे? इस ब्याह से किसी को कोई दिक्कत है क्या? हाँ, सिमरन को जाने दो और जीने दो अपनी जिंदगी, कि जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी, अब जिंदगी जिएगी भाई। ठीक है सुनो, अब देखो क्या होता है। अब यहां जिंदगी बहुत क्रिटिकल बन जाएगी भैया, देखना क्या हुआ। मित्रों ऐसा माना जाता है कि इस पृथ्वीराज के कुल बारह पुत्र हुए। कितने पुत्र हुए? बारह पुत्र थे भाई।
अरे कई शादियां होती थी राजाओं की, दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस रानियां हुआ करती थी, है ना। ऐसे चौंक रहे हो। फिर दासियां हुआ करती थी, पासवान हुआ करती थी। हाँ, ऐसा कुल मिला के ऐसे मत करो पचास, ये कोई मतलब है क्या? हाँ सुनो सुनो, अब क्या होता है इसका मित्रों, जो बड़ा बेटा है ना, बड़ा बेटा वो भीमदेव है। कौन है? भीमदेव के दो पुत्र हैं, एक रतन सिंह है, रतन सिंह कछवाहा, क्लियर, एक आसकरण है। रतन सिंह और आसकरण, कोई दिक्कत नहीं, सिंपल है। इससे छोटा जो पुत्र है मित्रों इसका, इससे जो छोटा पुत्र है इसका वो है सांगा कछवाहा। मित्रों इसने अपने नाम पर सांगानेर बसाया। क्या बसाया? सांगानेर बसाया। मित्रों इससे जो इसका छोटा पुत्र है वो भारमल बताया जाता है। कौन है? भारमल। भारमल के एक तो पुत्र है और एक पुत्री है। भारमल का जो पुत्र है वो भगवंत दास है। कौन है? भगवंत दास। और एक पुत्री है हरखाबाई। कौन मित्रों? हरका, या कई जगह इसको हरका भी लिख देते हैं ना, खा की जगह का बना देते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं है। मित्रों इसके एक पुत्र है और एक पुत्री है। पुत्र का नाम मानसिंह है और पुत्री का नाम है मानबाई। मानसिंह और मानबाई। इसका बेटा है पूर्णमल। कौन है मित्रों? पूर्णमल। पूर्णमल की माता का नाम लिख रहा हूं मैं यहां, बालाबाई, ठीक है।
सुनो भाई, माता का नाम क्या है? अब सुन लो, देखो कितना गजब का डायग्राम बना है। सुनो, पृथ्वीराज कछवा राज कर रहा है कहां? आमेर पर। एक तो इसके एक दो फैक्ट केवल सुन के ही काम लगाना अभी यहाँ, फिर अपन उसको समझेंगे तो ज्यादा टाइम लगेगा उसमें। मेनली यही समझ लेंगे इसको पूरे को, इसको भी समझ लेंगे यहाँ, इसको भी समझ लेंगे यहाँ, इसको भी समझ लेंगे यहीं, इसको नहीं समझा जाएगा, ये बड़ा राजा है। जो महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं वो यहां से शुरू होते हैं आमेर में, मानसिंह से। मानसिंह, मिर्जा राजा जयसिंह, सवाई जयसिंह। फिर प्रश्न आता है प्रताप सिंह से, और फिर अंत में प्रश्न आता है मित्रों सवाई राम सिंह द्वितीय से। वही चार पांच राजा हैं, पांच छह मान लो आप, जो महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। कहां पर? आमेर में, कछवाओं में। ठीक है, सुनना अब क्या होता है। ये राज कर रहा था मित्रों यहां पर, इसके पास लेटर आया सांगा का। सांगा ने पत्र लिखा तो सांगा की सहायता की इसने खानवा के युद्ध में। हम पहले लिख चुके हैं इसको, क्लियर। इसके कुल कितने पुत्र हैं? बारह पुत्र हैं। अब होगा क्या, जो इसकी छोटी रानी है बालाबाई, ऐसा कहते हैं कि इस रानी से बड़ा प्रेम किया करता था कौन? अब रानी सुंदर भी है, ब्यूटी पार्लर के चक्कर में और गड़बड़ हो गई। रानी के पास एक बार गया तो बालाबाई ने कहा कि महाराज इस बार हम एक वचन चाहते हैं आपसे, हमें एक गिफ्ट चाहिए। तो पृथ्वीराज ने तो चौड़ा होकर बोल दिया, वो सोच रहा था ज्यादा क्या मांगेगी, आईफोन मांग लेगी नया गिफ्ट में। तो उसने कहा अरे रानी सब कुछ तेरा है, तू तो होम मिनिस्टर है बावली, मांग तुझे जो मांगना है। बोल महाराज सोच लेना, समझ लेना, सुनकर कहना। बोलना ना तू टेंशन मत ले, तू मांग। उसने मांग लिया, उसने कह दिया भरत को राज और पूरी प्रजा को वनवास। राज मिलना चाहिए किसको? मेरे बेटे किसको? पूर्णमल को। देखो हमने लिखा है कि पिता ने क्या बनाया, उत्तराधिकारी का मतलब अपनी गद्दी दे दी, क्लियर। और मित्रों बालाबाई को इन्वॉल्व होके बनाया है, इसने करवाया ये बालाबाई ने। बालाबाई से बड़ा प्रेम करता था। जब हम कल्चर पढ़ेंगे तब मैं आपको आमेर दुर्ग पढ़ाऊंगा और बताऊंगा कि अपनी रानी बालाबाई के लिए एक बड़ा कमरा बनाया पृथ्वीराज ने, और आज भी स्थित है, उसको कहते हैं बालाबाई की साड़।
साल का मतलब क्या होता है? बड़ा कमरा। क्लियर? तो उसने इसके लिए बनवाया, बालाबाई की साल आज भी वहां पर स्थित है। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसने कहा री बाला तू बावली हो गई है, तेरा लाला कैसे बन जाएगा आमेर का राजा? अरे बोल महाराज अपने पास टू पाई आर का फॉर्मूला है, टेंशन मत लो, आप तो यस करो। तो उसने बोला चल यस किया, अब बता ये तो लठ बच जाएंगे, यहां तो खूनी संघर्ष हो जाएगा। अरे बोल महाराज अपनी रियासत को बारह टुकड़ों में तोड़ दो, बारह खंडों में बांट दो। बोलो उससे क्या होगा? बोलो उससे सब शांत हो जाएंगे, सब सेटिस्फाई हो जाएंगे एक एक। पर मेन गद्दी किसको दे दो? मेरे बेटे को दे दो आमेर की गद्दी। इसने यही काम किया और बारह कोटड़ी, बारह कोटड़ी व्यवस्था शुरू की। कौन सी कोटड़ी? कोटड़ी समझ रहे हो? बारह टुकड़ों में अपनी रियासत को तोड़ दिया। ये वाली जो कोटड़ी है ये आई किसके पाते? और इसने इसी जगह क्या बसा दिया? सांगानेर बसा दिया। कहीं इसके भी पाते आए होगा कोई ना कोई जमीन, इसके भी आया। तो जब तक पिताजी जिंदा थे, अब राजा बन गया इसकी मौत के बाद कौन? जब तक पिताजी जिंदा थे तब तक तो किसी ने कोई विरोध नहीं किया। जैसे ही पूर्णमल मृत्यु के बाद, इसकी मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठा, ये लाया गदा। गदा बोल रहा हूं मैं, गधा नहीं बोल रहा हूं। अच्छा, गदा और गधा में फर्क समझते हो ना आप? समझते हो? ये लड़का बताएगा क्या फर्क है दोनों में, इसको कुछ नहीं पता। देखो अब मैं इसको गधा बोलूं या गधा, दोनों बार एक ही बोला है वैसे मैंने। हाँ, अरे जो हनुमान जी रखते हैं वो क्या है? गधा नहीं है वो, गदा। ये लाया भीम, भीम गदा, और दो तीन गदा दी किसमें, और गेम बजा डाला किसका, और अब जिंगा लाला कौन करेगा? अब राजा बन गया आमेर का कौन? भीमदेव की मौत के बाद राजा बनेगा कौन? भाई बड़ा बेटा बनेगा। अब भीमदेव के बाद मित्रों ये गद्दी आ गई किस पर? अरे भीमदेव के बाद गद्दी किस पर आ गई? रतन सिंह पर। परीक्षा में बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा जाएगा कि शेर शाह की अधीनता आमेर के किस राजा ने स्वीकार करी? रतन सिंह ने। लिख दूं शेर शाह की अधीनता स्वीकार की।
किसकी अधीनता स्वीकार कर ली मित्रों? शेर शाह की क्या स्वीकार कर ली? अधीनता। ठीक है, सुनिएगा मित्रों, एक पॉइंट और सुनना इसके बारे में, एक महत्वपूर्ण काम और होगा इसके बाद। ये तो बाद का बता रहा था मैं कैसे लड़ेंगे आपस में बेटे बेटे, और गड़बड़ करवा दी किसने? ये करवा गई गड़बड़। अगर ये बड़े को राजा बनवा देती तो क्यों इतना उठा पटक होती गद्दी पे? भाई ये तो छोटे छोटे को बनवा दी, इसने तो आरएससीआईटी का कोर्स भी पास नहीं किया था, इसको डायरेक्ट एसडीएम बना दिया, वो गड़बड़ हो गई। भीमदेव ने कहा यार अपन तो बहुत दिन से कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अपन ठोक लेंगे। पिताजी की मौत के बाद किसको? पूर्णमल को। इसने ठोका पूर्णमल को। सुनना एक साथियों, इसके दरबार में क्या हुआ, ये पहले नाथ संप्रदाय को फॉलो करता था, कोई बात नहीं है। एक संत था चतुरनाथ, चतुरनाथ बोला करो, चतुरनाथ नाथ संप्रदाय को मानता था। यहां रामानुज संप्रदाय का एक संत विचरण करते हुए आया और उसका नाम है कृष्णदास पियहारी। कौन? कृष्णदास। वो संत जो खाद्यान्न के रूप में, भोजन के रूप में पेय पदार्थ का यूज करते हैं, जैसे दूध है, कोई शहद है, कोई रस है, जूस है, और कोई पेय पदार्थ मत कर लेना वो सर वो है वो है, संत नहीं ले रहे हैं उसको। आ रही ना बात समझ में? उनको कहते हैं स्पेशली पेयहारी। नाम तो उसका क्या है? कृष्णदास। कृष्णदास पिहारी आ गया। अब मित्रों कहीं होगा, कहीं किसी चौराहे पर, किसी गली में, तो उसने पूछा भैया कहां से आ रहे हो बाबा? अरे बोले ऐसे ऐसे आ रहे हैं। तो कोई बोला व्यक्ति कि भैया आमेर में बारिश नहीं हो रही, ये बता दो वो बता दो। बाबा ने दो तीन चीजें बता दी, बोले बेटा आमेर में बारिश होगी, देखो बेटा कल परसों कितनी अच्छी बारिश हुई है, है ना। तो उसने कहा यार बाबा को तो प्रकांड प्रकांड विद्वान है, तो बहुत ज्ञान है इसको तो। अब कोई दूसरा बोला कि बावले तू बीजेपी की प्रशंसा कर रहा है, यहां तो कांग्रेस की सरकार है। अब दोनों में डिबेट हो गया, बाबा में और उस व्यक्ति में। और उसने कहा अगर तू इतना ही महान है तो चल मेरे साथ, तू शास्त्रार्थ कर। किससे शास्त्रार्थ करेगा? वो चतुरनाथ से, क्योंकि मेन तो यहां का चतुरनाथ है। अब ये तो बैठ गया बीच में, इधर रख लिया कृष्णदास को और इधर रख लिया किसको, और ये कहा कि अब आप शास्त्रार्थ करो, कौन शास्त्रों को वेदों को बढ़िया जानता है। अब मुझे बताओ कौन जीतेगा? डिबेट हो रही है, डिबेट, चतुरनाथ या कौन जीतेगा? कौन जीतेगा? कृष्णदास जीत गया। ज्यादा चतुर बन रहा था कौन? चतुरनाथ, और वो भी चतुर कन्हैया के सामने बन रहा है।
कृष्णदास। उसके सामने चतुर, उसके सामने तो अच्छे अच्छे चतुर नहीं बन सकते। हरा दिया कृष्णदास ने किसको? और यहां पर अब रामानुज संप्रदाय चलेगा, ये भी अपना गुरु बनाएगा कृष्णदास बिहारी को। क्लियर? और अब यहां से छोड़ के जाना पड़ा किसको? नाथ संप्रदाय वाले संत चतुरनाथ को। ये एक घटना घटित होगी किसके समय? पृथ्वीराज के समय। अब पृथ्वी मर गया, राजा कौन बना? पूर्णमल से गद्दी किसने छीनी? भीमदेव की मौत के बाद राजा कौन बना? और इसके इस बेटे ने क्या बसाया? अच्छा, तीसरे नंबर का कौन? भारमल का बड़ा बेटा और पुत्री, और भारमल का, सॉरी भगवान दास का कौन? मानसिंह। और बेटी कौन? यहीं रुकना। अभी राजा कौन है? बढ़िया राज कर रहा है। एक दिन घूमने फिरने, घूमते फिरते अपने काका से मिला। काका से कौन? आसकरण। और बोला, ओ काका क्या हाल है? उसने कहा आओ राजा जी आओ। अरे बोल काका यार क्यों बेइज्जती करता है, राजा थोड़ी, राजा तो भैया है। अरे बोल बावले, राजा तो तुझे ही होना चाहिए था। अरे बोल काका यार ऐसे मतलब मजाक मत किया कर, थोड़ा मुझे फीलिंग जग जाती है यार राजगद्दी की, यार थोड़ा ख्वाबों ख्यालों में पहुंच जाता हूं मैं। बोल बेटा सुन इधर आ, बेटा आसकरण इधर आ। बोला हाँ काका। बोल सुन, दसवीं परसेंटेज तेरी ज्यादा है रतन सिंह की? और बोल काका यार अपनी है। ठीक है, बारहवीं में तूने मैथ ली थी ना बेटा? बोला हाँ काका। बोल परसेंटेज तेरी ज्यादा है उसकी? बोल काका यार वो भी अपनी है। तो यही तो कह रहा था, योग्य तो तू है बावले, वो तो बाई ग्रेस पास हुआ है और वो राजा बन रहा है। तो बोले यार काका क्या करें? बोले देख करे वरे कुछ मत यार, मैं तो तुझे ही राजा मानूंगा अपना। भड़का दिया किसको? आसकरण को। बोले नहीं यार काका बता यार। बोल देख एक फॉर्मूला है यार, अगर तू उसको अपनाए तो तू कल ही राजा है, बल्ले बल्ले हो जाएगी तेरी। उसने बता काका क्या है? बोल सुन, सलटा दे किसको? खटाक, हत्या कर दी, भाई ने भाई को मार दिया गद्दी के लिए। आसकरण ने किसकी हत्या कर दी? किसके कहने पर? भारमल कहने पर। अब रतन सिंह को जलाने वाला ले जा रहे हैं, ले जाएंगे भाई अंतिम अग्नि के लिए ले जा रहे हैं उसको। अब ये पहुंचा भारमल आमेर, ठीक है, ये पहुंचा आमेर और आमेर में छाती पीट पीट के चीख रहा है। बोला आमेर वालों सुनो सुनो, भाई का हत्यारा कौन? आसकरण। बोल भाई का हत्यारा कौन? आसकरण। अरे आसकरण करा चाचा मरवाएगा क्या?
बावला हो रहा, चिल्ला रहा है। बोल देख लो आमेर वालों देख लो। जब आस्करण बेचारा फंस गया तो आस्करण का सुनो भैया सुनो, मैंने नहीं मारा, इसी ने मरवाया है। अब ये ले, कबूल हो गया, कबूल लिया उसने तो। और कह रहा है भारमल देख लो आमेर वालों, मैं बताने वाला, और ये कह रहा है चोरी तो मैंने की है लेकिन इसने करवाई है, ये तो गड़बड़ हो गई। अब गद्दी छीन ली किसने, अब गद्दी आ गई किस पर? ये बेचारा मजे ही नहीं ले पाया गद्दी के, भाई को भी मार दिया। अब मित्रों सुनना, इसका कोई पुत्र बताया जाता है, वो अलग गैंग बना रखा है, यही तो मरा है। अब इधर से ये मर गया था, इसने अलग गैंग बना ली, और इन दोनों ने शरण ले ली जाके इस शेर शाह के पुत्र के पास। इस्लाम शाह सूर बनेगा इसका बेटा, राज करेगा वो, उसके पास पहुंच गए कि भैया ऐसे ऐसे बात है और ये बहुत नालायक आदमी है, इसने पहले मुझे भड़का के मेरे भाई को मरवा दिया है और अब सबको बता दिया, rajasthan पत्रिका और दैनिक भास्कर में निकलवा दी कि भाई का हत्यारा है और इसने गद्दी छीन ली है। बोल तू मुझे सैनिक सहायता दे, मैं ठोकूंगा इसको। इसके साथ सेना आई, सेना ने आक्रमण कर दिया कहां, लेकिन ये बहुत दिमाग वाला व्यक्ति है, इसने धन दे दिया सेनापति को, सेनापति को धन दे के वापस भगा दिया। इधर से फिर वो इस्लाम शाह सूर की किसी ने हत्या कर दी। अब राजा बनेगा कौन? अकबर। अकबर राजा बना 1556 में, 14 फरवरी वैलेंटाइन डे के दिन। क्लियर? 1556 में वो राजा बना, तो उससे मिलने पहुंचा भारमल, कहां? दिल्ली। एक मजनू खा चंगताई है, उसके माध्यम से मिला, लेकिन अकबर ने कोई ज्यादा रेस्पॉन्स इसको दिया नहीं। अब अकबर क्या करेगा मित्रों, अब सुनो। अब अकबर है दिल्ली पर, देखो ये रहा अकबर, ये देखो दिल्ली। अकबर कहां पर है? दिल्ली पर बैठा है अकबर। मित्रों अकबर के जीवन में और उसके पिता के जीवन में बहुत उतार चढ़ाव रहे थे, है ना। लड़खड़ाते लड़खड़ाते लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर गया, चोगे में फंस गया क्या पैर, उस दिन बता रहा था ना मैं, <laughs> वही तो है। अब अकबर बड़ी मुश्किल से हेमू से जीता, हेमू ने मार दिया होता इसको, दिल्ली से भाग गए सब के सब। वो तो बैराम खां जो इसका अंगरक्षक है उसने जिता दिया, आया ना। कौन सा युद्ध? पानीपत का दूसरा, वरना मर जाता अकबर भी, पर लेकिन बाई चांस जीता। जैसे अपन नहीं जीते थे ट्वेंटी ट्वेंटी को, एक बार तो ऐसा लगा गए और दूसरे पे ही खत्म, मैच ही खत्म, एक कैच और मैच खत्म, हाँ है ना। उस कैच ने मैच बना दिया, और अगर कैच छूट जाता तो मैच खत्म।
वो कैच या तो इधर जाता मैच या इधर जाता और अगली बॉल पे चला जाता। नहीं ये बात समझ में? अगली बॉल पर, क्योंकि अगर वो सिक्स हो जाता, अगर वो सिक्स हो जाता तो बॉल बचती कितनी? पांच, और पांच में बनाने पड़ते सात रन, दस, दस बनाने पड़ते। हाँ, तो अगले शॉट पे सौ परसेंट किलर मिलर सिक्स, हाँ या ना? दो ही बॉल खेलता तो बाकी की तो वो तो शक्ति, अरे वो तो शक्ति है हमारे श्याम प्यारे। मैंने तुरंत ही सुमरा श्याम प्यारे को कि हारे के सहारे जल्दी आ वरना गई कहानी। श्याम प्यारा पहुंच गया लेके लठ, बोल मैं देखूंगा इनको, और सिस्टम ही बेकार कर दिया उसका। तो नहीं ये बात समझ में। सुनो, अब अकबर को समझाया मुल्ले मौलवी जितने भी दिल्ली में, उसने कहा बेटा अकबर देख, तेरी जिंदगी में बहुत उतार चढ़ाव चल रहे हैं और तू कोई भी परीक्षा देगा ना तो तू पास ही नहीं होगा, कितनी बढ़िया नोट्स पढ़ लेना, कैसी भी तैयारी कर लेना। तो अकबर ने पूछा यार मैं क्या करूं? बोल सुन, तू जा अजमेर और अजमेर में जियारत कर ख्वाजा साहब की। जियारत का मतलब होता है मित्रों उर्दू में दर्शन। अब ये अकबर आ रहा है rajasthan, पंद्रह सौ बासठ की बात है। अब ये जाएगा rajasthan. देखो ये आ रहा अकबर, अकबर का रास्ता देख लेना। अकबर ऐसे आया दिल्ली से, इस प्रकार से आया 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 आया, और अकबर का जो शिविर डाला जाएगा मित्रों वो सांगानेर में डाला गया। अब सांगानेर में पहुंच गया कौन? अकबर। अकबर ने अपने मंत्रियों को बुलाया, बोले मंत्री जी ये धरा किसकी है, कौन है इस भूमि का स्वामी? बोले महाराज वो भारमल है, वो आपसे मिलने आया था उस समय। हाँ, तो उसने कहा ठीक है, लेटर भेजो कि हम यहीं रुकेंगे रात को, भोजन का नाच गाने का इंतजाम किया जाए, डीजे वीजे लगाए जाए। ठीक है, यहां से मंत्री पहुंचा किसके पास? भारमल के पास। यहां से मंत्री पहुंचा किसके पास? और वो मंत्री है मित्रों मजनू खां चगताई। कई जगह उसको चगताई खां भी लिख दिया जाता है। अगर आप और डीप ड्राइव करोगे तो ये दो अलग-अलग व्यक्ति हैं, एक मजनू खां एक चगताई खां है, लेकिन अपन इसको दोनों को जोड़ के ही बोल देते हैं मजनू खां चगताई। आगे बात समझ में? हाँ, कोई बाद में भी वीडियो के नीचे कमेंट करेगा बोल मास्टर बावला बना रहा है, तो मैं एक बार क्लियर कर देता हूं। ठीक है, मजनू खां चगताई पहुंचा किसके पास?
कि सुन रहे भारमल, तेरा जो भार है ना भार, तेरे ऊपर भार किसका है? गद्दी को बचाने का, क्योंकि तेरी एक टांग खींच रहा है कौन? आस्कर, वो आस्करण, और एक टांग पूर्णमल के जो व्यक्ति हैं वो खींच रहे हैं। और मित्रों सुनिए, सर फोड़ने के लिए तैयार है मीणा। अरे मीणाओं की तो गद्दी चली गई थी भाई, उन्हीं का तो था आमिर। मीणा सोच रहे हैं बहुत बढ़िया समय, घर में हो रही है उठापटक, अपन भी छीन लेते हैं आमिर को वापस, मार के किसको? भारमल को। लेकिन हर युद्ध बाहुबल से नहीं जीता जाता, कुछ युद्ध दिमाग से भी जीते जाते हैं। दिमाग से जीतेगा कौन? भारमल ने कहा ठीक है। भारमल पहुंचा किसके पास? अकबर के पास पहुंचा। और मित्रों यहीं पर 20 जनवरी के दिन, कौन सी जनवरी? और पंद्रह सौ बासठ, 20 जनवरी और पंद्रह सौ बासठ के दिन इसने अकबर की मित्रों क्या स्वीकार कर ली? अधीनता स्वीकार कर ली। अकबर यहां से सांगानेर से पहुंचा कहां? चला गया आगे। अब अजमेर से अकबर वापस जा रहा है कहां? अरे वापस नहीं जाएगा, वापस जा रहा है। अब ये रुकेगा मित्रों कहां पर? ये सांभर में रुकेगा। अब अब देखो ये रहा अकबर। भारमल ने सोचा बेटा ऐसे काम नहीं चलेगा। भारमल की एक बेटी है और उसका नाम है क्या? हरका लिख दूं इस बार में, क्योंकि आपको दोनों लिखे मिलते हैं। वहां पर ने हरका लिख रखा है, हरका। इस हरका का विवाह कर देगा किसके साथ? मित्रों इसने मना किया था विवाह के लिए, ये कह रही थी पिताजी थोड़े दिन और रुक जाओ, वैलेंटाइन डे तो मना लेने दो, लेकिन नहीं माना कौन? उसने कहा पिताजी थोड़े दिन और रुक जाओ ना, चौदह फरवरी के बाद कर देना ब्याह। नहीं, बोल तू वैलेंटाइन डे कहां मनाएगी इस बार? दिल्ली में मनाएगी। बोल ठीक है पिताजी। ब्याह कर दिया किसका? हरका बाई का। किस तारीख को? देखो अधीनता अलग स्वीकार की है, जगह याद रखना, जगह। अधीनता कहां स्वीकार की है और विवाह कहां हुआ है? ये इधर से तो आ रहा है, इधर से जा रहा है। ख्वाजा साहब ने तत्काल ही गिफ्ट दिया, देखो कैसा इफेक्ट आया है। इधर से अकेला आया अकबर, उम्मीद लेके आ रहा है जिंदगी में शांति शांति होगी, हाँ, और इधर से शांति को लेके जा रहा है।
हाँ शांति नहीं है। हरका बाई ब्याह कर दिया। अब मित्रों अकबर खुश हो गया। अकबर ने कहा मुगेम्बो खुश हुआ। अकबर कह रहा है लो रे आ जाओ, लाइन लगाओ, सब सब लाइन में लगा दिए। अकबर ने इससे कहा सुन रे, एक तो हम तुझे राजा घोषित करके जा रहे हैं, अब कोई भी मीणा, कोई भी आस्करण वाला आदमी, कोई भी पूर्णमल वाला आदमी तुझे नहीं सपने में भी नहीं सोचेगा गद्दी छीनने की, तुझे तो टच कर ही नहीं सकता। क्यों? तेरा अब हमसे सीधा संबंध है। ब्याह कर दिया। पहली बार हुआ है rajasthan में किसी राजपूत ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित किए। अधीनता भी पहली बार इसी ने स्वीकार की है और वैवाहिक संबंध भी किए। राजा की उपाधि दे दी, एक दी अमीर उल उमरा की उपाधि। मित्रों जब ये मर जाएगा ना, ये भारमल, तो भारमल के बेटे भगवंत दास को भी ये राजा बनाएगा अकबर और ये सेम उपाधि उसको देगा। कहीं आप दूसरी जगह लिखा देखो और ये कहो कि यार वो मास्टर तो कोई मादक पदार्थ का सेवन करके आया था, उल्टे को सुल्टा लिखा गया, सुल्टे को उल्टा लिखा गया, उल्टा सुल्टा कर दिया, ऐसा मत सोचना। पहले ये राजा इसको बनाएगा अकबर, इसको राजा का खिताब दिया और अमीर उल उमरा की उपाधि दी। जब ये मर जाएगा तो इसका बेटा राजा बनेगा भगवान दास। भगवान दास को भी सेम राजा और अमीर उल उमरा। बोलो बात समझ में आई, आ गई ना? अब इसने कहा कि अरे ओ वो पतिदेव कुछ हमें भी तो दे दे। अरे बोल तू तो हमारी मैडम है, पागल हो रही है क्या? इसको उपाधि दी कौन सी? मरियम। कौन सी उपाधि दी? देखो अनपढ़ आदमी अकबर, क्या पता मैडम बोलना चाहता हो, मैडम तो बोला नहीं, मरियम मरियम बोल गया, उपाधि दे दी मरियम। अब भगवान दास ने कहा कि यार भाई वो हमें कुछ यार अकबर, अरे बोल तू टेंशन मत ले, तू मेरे साथ चल। इसने अपने पुत्र मित्रों किसको, भगवंत दास, इस भगवंत दास को उस समय पंद्रह सौ बासठ में अकबर के दिल्ली दरबार में भेज दिया। अकबर मित्रों इस भगवंत दास को पांच हजार की मनसबदारी देगा। कितने हजार की? इसका टिंगर है, इसका टाबर है कौन? मानसिंह ने कहा ए फूफा जान कुछ हमें भी तो दे दो। फूफा जान नहीं, यही बात समझ में देखना, फूफा फूफा नहीं लगा, बोल फूफा जान कुछ हमें भी दे दो। अरे बोल बेटा तू तो मेरा दत्तक पुत्र है। इसको उपाधि दी मित्रों फरजंद। इसका मतलब होता है गोद लिया हुआ बेटा, दत्तक पुत्र। अकबर सबको कुछ ना कुछ दे रहा है।
सबको दिया है। हरकाबाई को मरियम, हरकाबाई के पिता को राजा और अमीरुल उमरा, उसके भाई को पांच हजार की मनसबदारी, और बेटे को, भाई के बेटे को गोद लिया हुआ बेटा बना दिया किसने? अकबर ने। मर गया उसके बाद कौन? अब राजा बनेगा कौन? सेम उपाधि चिपका देगा इसको ही। बोले तू पिताजी वाले टाइटल तू ले ले, टेंशन मत लिया कर। बोले यार भगवान दास, और ना टेंशन दिया कर, तेरी बहन ही बहुत टेंशन देती है यार, तू मत दिया कर कम से कम। वैसे भी साला है, घरवाली से ज्यादा प्यारा है। साला नहीं है क्या? अरे साला नहीं है उसका, घरवाली से ज्यादा प्यारा है वो। आगे बस समझ। तो अब ये इसको मित्रों ज्यादा काम करेगा नहीं भगवान दास। बस क्या करेगा भगवान दास कि एक तो मेनली सिरोही का एक राजा है, हाड़ौती का एक राजा है बूंदी का, सुरजन हाड़ा। उस सुरजन हाड़ा को अधीनता स्वीकार करवाएगा अकबर की नागौर दरबार में। एक गुजरात के सरनाल में विद्रोह होगा, गुजरात का सरनाल पड़ता है, वहां मिर्जा विद्रोह हुआ। उस विद्रोह को दबाया किसने? भगवान दास ने। अकबर इससे खुश हुआ और इसको एक नगाड़ा दिया और एक झंडा दिया। बोले महाराज डंडा और दिला देते तो, भले डंडा अपने आप खरीद लेना Jaipur के बाजार में से, हम झंडा दे रहे हैं तुझे। अभी डंडा खरीद लाया, आराम से झंडा फहरा रहा और क्या बजा रहा है? नगाड़ा बजा रहा है। मृत्यु हो जाती है मित्रों फिर इसकी, भगवान दास की। फिर राजा बनेगा कौन? मान सिंह। कौन राजा बनेगा? मान सिंह। ये बड़ा राजा है। ये सभी राजा यहां खत्म हो चुके हैं उसी डायग्राम में। देखो इस वाले में मैं यहां ज्यादा ऐड चीजें ऐड नहीं कर सकता था, इसका ब्याह यहां नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने वो दूसरा पेज खोला था, वरना यहीं आ जाता सब कुछ। हाँ या ना? अब अपन खोल देते हैं सिम सिम को कि सिम सिम क्या कहती है। देखो एक बार, देखो एक बार वही बात कह रही है कि सिम सिम जो हम समझ रहे थे। अरे सिम सिम की तरफ देख, कहां देख रहा है? हाँ, कोई दिक्कत यहां तक? हम्म, देखो मैं यही तो कह रहा था, कौन? कृष्ण किसको हरा दिया था?
चतुरनाथ को। क्लियर? शास्त्रार्थ में इसको पराजित, शास्त्रार्थ शास्त्रार्थ में इसको पराजित कर दिया था। ठीक है, पुत्र ने सांगा कछवा ने क्या बसाया था? बालाबाई प्रभावित करती है और पूर्णमल को क्या बना देती है? राजा बना देती है। देखो क्लियर। फिर देखो इधर भाई रतन सिंह ने शेर शाह की क्या स्वीकार की, लेकिन आसकरण ने किसके बहकावे में आकर और मार दिया किसको? रतन सिंह को ही मार दिया। भारमल ने छाती पीट पीट के चीखना शुरू कर दिया क्या कि भैया भाई का हत्यारा रे आमेर वालों कौन? आसकरण। आगे बात समझ में। उसके बाद हम देखेंगे ये वाला डायग्राम, वो अपन ने देख लिया था। यहां अजीब सा लग रहा है, है ना, वहां सही था ना। आ गई बात समझ में। अब देखो अब क्या करेगा, देखो भारमल, अरे देखो भारमल क्या कर रहा है, देखो सबसे पहले ये आ गया, देखो और देखो ये देखो और मुलाकात देखो, किससे देखो? अकबर से। अब अकबर जा रहा है कहां? अजमेर। अजमेर में उसका पड़ाव डाला जाएगा कहां? जाते हुए। और मित्रों कब? पंद्रह सौ बासठ को अकबर की क्या स्वीकार कर ली? जब वो वापस लौट रहा था तो कहां रुका वो? सांबर में अपनी पुत्री किसका विवाह और कब कर दिया? छह फरवरी पंद्रह सौ बासठ। देखो राजा का टाइटल दिया और किसका? अमीर उल उमरा का टाइटल दिया। और हरकाबाई को क्या? और मित्रों हरकाबाई के साथ भगवान दास को और अपने पौत्र किसको? मान सिंह को भेज दिया किसने? भारमल ने। साथियों भारमल पहला राजपूत राजा था जिसने अकबर की अधीनता भी स्वीकार की और वैवाहिक संबंध भी बनाए। हाँ या ना? उसके बाद सुनो भगवंत दास, भगवंत दास को देखो क्या दिया और देखो क्या दिया और देखो क्या दिया। क्लियर? सुरजन हाड़ा की तो बात बता रहा था मैं आपको, इसने अधीनता स्वीकार करवाई है, भारमल ने प्रेशराइज किया इसको। फिर साथियों देखो गुजरात का कौन सा नाल? सरनाल में किसका विद्रोह? मिर्जा, मिर्जा। क्लियर? मिर्जा विद्रोह, मिर्जा विद्रोह को दबाया, इससे प्रसन्न हो गया कौन? अकबर। और अकबर ने एक तो दिया क्या? एक दिया झंडा। क्लियर? भगवान दास को पंजाब का सूबेदार बनाया गया था। फिर यही पंजाब में ही पड़ता था उस समय लाहौर, आज पाकिस्तान में, यही मर गया कौन?
भगवंत दास। बस कुछ नहीं, ये चीज और ये चीज है भगवंत दास की। पाँच हजार की मनसबदारी है। जब भगवंत दास मरा तो उसका बेटा पटना में था, पटना बिहार में वहाँ था, तो इसलिए मानसिंह का पहला राज्याभिषेक अकबर द्वारा पटना बिहार में ही करवा दिया गया कि ले भाई तू क्या बन जा, राजा बन जा वहीं। लेकिन इसका जो दूसरा राज्याभिषेक है वो होगा कहाँ? आमेर में। साथियों तेरह फरवरी, तेरह फरवरी पंद्रह सौ पिचासी में मानबाई का विवाह और कर दिया भगवंत दास ने। किसके साथ? अकबर के साथ नहीं, अकबर के बेटे किसके साथ? जहांगीर के साथ। क्लियर? जहांगीर ने इसको कौन सी उपाधि दी भैया? और शाहे बेगम का इसको क्या दिया? पद दिया। देखो मानबाई तो बहुत ज्यादा ही रोई थी कि पिताजी एक दिन तो रुक जाओ कम से कम। हाँ क्या करें, <laughs> लड़कियाँ हंस रही हैं बहुत ज्यादा, हाँ? रुक रुक के हंस रही हैं। अरे डेट याद करवा रहा हूँ मैं, ये चौदह फरवरी याद नहीं करवा रहा हूँ, डेट डेट मैं क्या जैसे चौदह फरवरी बोलता हूँ ना तो आँखें चौड़ी करके देखते हैं, बोला है चौदह फरवरी कहाँ से आ गया, फिर पता चला अरे हाँ चौदह फरवरी से एक दिन पहले है। आ गई बात समझ में? अब राजा बनेगा कौन? मानसिंह। मानसिंह को अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत। अगली क्लास में पढ़ेंगे मानसिंह को।